हेलो एवरीवन, मैं अंकुर बबेले आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने channel magnet brains Hindi medium पर, एक ऐसा प्लेटफॉर्म जहां पर आपको मिलती है निःशुल्क शिक्षा, वो भी क्वालिटी कंटेंट और बेस्ट फैकल्टीज के साथ। तो चलिए बात करते हैं कि इस वीडियो में क्या पढ़ेंगे। इस वीडियो के अंदर हम हिमालय की नदियों के बारे में पढ़ने वाले हैं। क्योंकि हमारा जो चैप्टर है वो है अपवाह। हमने अपवाह का परिचय देख लिया था और अपवाह तंत्र देख लिया था। आज हिमालय की नदियों के बारे में हम बात करने वाले हैं। अब नदियां क्या होती हैं, आप किनको कहते हैं, ये सारी बातें हम समझ चुके थे कि नदियां किनको कहा जाता है। आप बहुत अच्छे से जानते भी थे कि नदियां क्या हैं, नदियां क्या है, नदी तंत्र क्या है, ये आपको बहुत अच्छे से पता था कि किन चीज को आप नदी तंत्र कहेंगे। अगर आप ये कह रहे हैं कोई एक की नदी जा रही है बड़ी सी मात्रा में या बड़े बड़ा सा जल लेकर कोई नदी जा रही है, ये जिसको आप नदी कह कह सकते हैं, इसमें कई सारी छोटी छोटी और नदियां भी मिलती थी, है ना, कई सारी छोटी छोटी और नदियां भी मिलती थी, है ना, अलग अलग डायरेक्शन पर आकर मिलेंगी। जैसे मान लीजिए कोई एक ये आकर मिल गई है, कोई आ, ये आकर मिल गई है, कोई थोड़ा सा इससे पतली हो गई है। ये सब क्या थी, मुख्य नदी और उसकी सहायक नदियां। तो इनको हम क्या कह रहे थे, ये हमारा नदी तंत्र कहला रहा था। अब यही नदियों को हमने दो तरीके से बांटा हुआ था, है ना। इन्हीं नदियों को हमने इनकी उत्पत्ति के आधार पर, है ना, कैसे इनकी उत्पत्ति के आधार पर, या हम ये कह दें कि भौगोलिक स्थिति के आधार पर, कैसे भौगोलिक स्थिति के आधार पर इनको क्या कर दिया अपन ने, दो अलग अलग भागों में बांट दिया। भौगोलिक स्थिति कैसे कि अगर ये कोई ऐसी जगह से निकल रही है जहां पर साल भर पानी मिल सकता है, यानी कि हिमालय वाला, और कुछ ऐसा इलाका जहां पर साल भर पानी नहीं मिलेगा, यानी कि प्रायद्वीपीय भारत। तो हमने इसी कारण से इनको भौगोलिक स्थिति के कारण दो अलग अलग भागों में बांटा है। तो ये बात हम देख चुके थे पिछले वीडियो में। अभी हम क्या बात करेंगे कि अब जो हिमालय से निकलने वाली नदियां हैं उनमें मुख्य नदियों की हम बात करेंगे। तो यहां पर हम तीन नदी तंत्रों की बात करेंगे। सिंधु नदी तंत्र पर बात होगी, इसके बाद आपके ब्रह्म गंगा नदी तंत्र पर बात होगी, उसके बाद फिर ब्रह्मपुत्र नदी तंत्र पर बात होगी। ये तीन नदी तंत्र आपको देखने हैं। ये तीनों की अगर आप बात करेंगे तो तीनों लंबी भी हैं और महत्वपूर्ण भी बहुत है ना। तीनों बहुत लंबी नदियां हैं और बहुत महत्वपूर्ण नदियां हैं। अब ये तीनों आप देखिए हिमालय से निकल रही हैं, हिमालय से निकलती हैं, तो इन तीनों के बारे में हमने हिमालय से निकलने वाली नदियों में देखा था कि इनको पानी प्राप्त करने के दो सोर्स है, एक तो वर्षा है और एक हिम है, या जिसको आप ग्लेशियर कहते हैं, हिमानी कहते हैं। अब वर्षा से बरसात में पानी मिल जाएगा, लेकिन जब गर्मियों में हर एक नदी में पानी कम होने लगता है तब गर्मियों में ये बर्फ पिघलने लगती है। तो इन नदियों में पानी का स्तर बना रहता है, ये साल भर बहती है। इस कारण से इनको सदाबहानी या बारहमासी नदियां भी कहा जाता है। ये हमने पढ़ लिया था, ये हम देख चुके थे, तो महत्वपूर्ण हो गई। हम जानते हैं सबसे पहली चीज आती है जिसको आप सिंधु नदी तंत्र के नाम से जानेंगे।
सिंधु नदी तंत्र जो है वो आपको तीन अलग अलग देशों में जाते हुए, ये नदी जो है वो तीन अलग अलग देशों की यात्रा करती है, मतलब कि तिब्बत से निकलेगी, भारत होते हुए पाकिस्तान जाएगी, ये इसकी यात्रा रहेगी। इसका उद्गम जो है, ओरिजिन पॉइंट की अगर बात करें तो इसका ओरिजिन पॉइंट आप देखेंगे, है ना, ओरिजिन पॉइंट कहां आएगा? मानसरोवर झील के पास आएगा। कहां आएगा? मानसरोवर झील के पास आप इसका उद्गम पॉइंट देखेंगे। और लंबाई जो होगी वो आप लंबाई देखेंगे उनतीस सौ किलोमीटर। कितनी लंबाई देख पाएंगे? उनतीस सौ किलोमीटर आपको लंबाई होगी। और मानसरोवर झील के पास आप इसका उद्गम देखेंगे, ओरिजिन पॉइंट देखेंगे। अब कहां होगा मानसरोवर, तो ये हम अभी मैप के अंदर एक एक करके बात हो जाएगी। प्रवाह यानी कि अगर फ्लो की बात करते हैं कि बहती कैसी है ये, है ना, ये अगर हम फ्लो की बात करते हैं कि बहती कैसे है, तो ये जो तिब्बत है यहां पर इसका उद्गम स्थल है, जिसको आप क्या कहते हैं, उद्गम स्थल कहां पर है? मानसरोवर के पास है। कहां पर पा, पास है? मानसरोवर झील के पास है। और एक यहां पर ग्लेशियर आता है जिसका उद्गम है, इसको कहते हैं चेमायुंगडुंग ग्लेशियर, है ना, उसके पास से ये निकल कर आती है। तिब्बत निकलते ही भारत में प्रवेश करती है और भारत में इसका प्रवेश होता है लद्दाख में गॉर्ज के साथ, है ना। कहां प्रवेश होता है? लद्दाख में गॉर्ज के साथ। और यहां पर इस गॉर्ज को किस नाम से जानते हैं? इस गॉर्ज को कहते हैं सिंधु गॉर्ज। क्या कहते हैं? सिंधु गॉर्ज। अब गॉर्ज क्या था ये बात हम अब कर चुके हैं पिछले वीडियो में। गॉर्ज मतलब आई आकार की कुछ इस तरीके की घाटी कि जो पहाड़ को बिल्कुल खड़ा काट देती है और बीच से नदी बहती रहती है, इसको क्या कहते हैं? ये गॉर्ज कहलाता है, इसको गॉर्ज कहा जाता है। ये हम देख चुके थे। तो तिब्बत से निकली, भारत आई, भारत में इसका प्रवेश लद्दाख में गॉर्ज के माध्यम से होता है। लद्दाख में जो इसका प्रवेश होगा वो कैसे होगा? एक गॉर्ज के माध्यम से होगा। उसके बाद फिर ये पाकिस्तान पहुंचेगी। तो पाकिस्तान में अगर आप देखें जो कश्मीर है जिसको आप यूके कहते हैं, वहां गिलगित में पहुंचेगी। गिलगित और बलूचिस्तान होते हुए, कैसे कैसे? गिलगित और बलूचिस्तान होते हुए, गिलगित और बलूचिस्तान होते हुए पाकिस्तान के अटक में निकलती है। गिलगित और बलूचिस्तान का पहाड़ी क्षेत्र पार करते हुए अटक में निकलती है। और अटक के आगे एक जगह है जिसको कहते हैं मीठन कोट, याद रखेंगे मीठन कोट, है ना। यहां पर ही क्या होती है, ये पांचों नदियां जो है वो मिल जाती हैं। सिंधु और उसकी सहायक नदियां जो है वो सब इकट्ठी हो जाती हैं मीठन कोट के पास। मतलब कौन कौन सी नदियां मिल जाती हैं कि सतलुज मिल जाती है, रावी मिल जाती है, चिनाब मिल जाती है, झेलम मिल जाती है। ये ये चारों किसमें मिल जाती हैं? तो ये चारों मिल जाती हैं किसमें? सिंधु में। और वहां से एक नदी सिंधु के नाम से, या इसको आप इंग्लिश में इंडस भी कहते हैं, तो इंडस के नाम से ये आगे बढ़ने लगती है। तो ये तो इसका प्रवाह है कि कैसा है, तिब्बत से निकलेगा, भारत में आएगा, फिर पाकिस्तान में आएगा, और पाकिस्तान में यहाँ बहने के बाद इसका ये डेस्टिनेशन मतलब गंतव्य हो जाएगा। कहाँ पहुंच जाएंगी? अरब सागर में ये जाकर गिरेगी, इसका गंतव्य हो जाएगा। मतलब कहाँ बह रही है? पश्चिम की तरफ बहने वाली नदी है, तिब्बत से निकली और पीछे की तरफ जा रही है। इसकी कुछ सहायक नदियां हैं जम्मू एंड कश्मीर के अंदर, जैसे आप देखेंगे कि आपको जॉस्कर मिलेगी, नुब्रा मिलेगी और सियोक मिलेगी। याद रखेंगे इनके नाम, इंपॉर्टेंट हो जाता है कई बार आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से भी, और अगर जो कॉम्पिटिटिव वाले देख रहे हैं तो उनके लिए भी इसकी सहायक नदियां पूछी जाती हैं आपसे कि जॉस्कर, नुब्रा और सियोक जो है वो इसकी ट्रिब्यूटरीज है, सहायक नदियां हैं।
मैप देख लेते हैं एक बार जल्दी से क्या है। तो मैप अगर आप देखेंगे एक बार जल्दी से तो आप पाएंगे कि ये सिंधु नदी अगर आप देख पा रहे हैं तो सिंधु का ओरिजिन पॉइंट आप ये देखेंगे, ये यहां से अलग अलग धाराओं में निकल रही ये सिंधु। अब ये वाला जो इलाका है, इस इलाके की अगर मैं बात करूं, अगर ये इलाका आप देख पा रहे हैं तो ये कौन सा इलाका है? आप चीन का इलाका देख पा रहे हैं, किसका? चीन का तिब्बत वाला इलाका देख पा रहे हैं। फिर आप देखेंगे कि यहां पर जो प्रवेश हुआ है, जो यहां पर प्रवेश हो रहा है, यहां पर ही आपको लद्दाख में जैसे प्रवेश होगा काटेंगी तो यहीं पर आपको क्या मिलता है, वो सिंधु गॉर्ज। क्या मिलता है? सिंधु गॉर्ज। और फिर उसके बाद आपने देखा कि ये प्रवेश कर पाई तो फिर बस ये आगे बढ़ती चलेगी आगे, तो यहां ये भारत के लद्दाख में बही। फिर ये वाला जो इलाका है इसको गिलगित कहते हैं। ये गिलगित वाले इलाके में आप देखें ये बह रही है गिलगित वाले इलाके में। फिर गिलगित के बाद ये बलूचिस्तान वाले इलाके में, फिर ये अटक वाले इलाके में, और अटक के बाद ये यहाँ पर पहुंच गई। ये सारी नदियां मिल जाती हैं। ये इलाका क्या कहलाता है, इस इलाके को क्या कहेंगे? अगर इस जंक्शन की मैं बात करूं इसको क्या कहेंगे? ये कहलाएगा मीठनकोट। क्या कहलाएगा? इसको कहेंगे मीठनकोट। ठीक है। अब आप देखें यहां पर कि ये सिंधु मेन नदी की बात कर ली हमने कि क्या है, ये सिंधु नदी है। कौन सी नदी हो गई? ये सिंधु नदी की मुख्य बात हो गई है ना, सिंधु नदी हो गई। फिर इसके बाद आप देखें इस पे जो हम बात कर रहे हैं कि इसमें और अन्य सहायक नदियां धीरे धीरे मिल गई हैं। जैसे आप देखते हैं यहां पर कि इसमें ये झेलम नदी आई है, ये झेलम आई है वुलर झील होते हुए ये झेलम मिल गई। फिर आपने देखा कि ये चिनाब आई है यहां से, फिर ये रावी आई है, फिर ये सतलुज आई है, और ये सब मिलकर क्या हो गई, सिंधु के नाम से फिर ये आगे बढ़ गई, बंगाली खाड़ी में गिर जाएगी। तो क्या हो जाएगा, ये जो जंक्शन जो हमने बात करी कि तिब्बत से निकली, भारत में आई, भारत के बाद पाकिस्तान में गई और मीठन कोट में क्या हो जाती है, मीठन कोट में इकट्ठी हो जाती है। यहां पर वो सियोक और जॉस्कर है ना, और नुब्रा है ना, या नुब्रा जिसको आप कहते हैं, ये सब आपको यहां पर सहायक नदियां मिलेंगी। नुब्रा नदी की घाटी भी है जो काफी फेमस घाटियों में से एक आती है। तो ये आपको यहां पर नदियां मिलेंगी। तो ये सिंधु नदी तंत्र के बारे में बात करी। सिंधु के मैदान के बारे में जब आप बात करते हैं तो इसका जो ढाल है, सिंधु के मैदान का जो ढाल है, अगर मैं ढाल की बात करूं कि ढाल जो है वो बहुत धीमा है। कैसा है? धीमा, स्लो। एक तो स्लोप होता है ऐसा, इस स्लोप को क्या कहोगे? अगर किसी चीज का स्लोप है तो ये आप कहोगे तीव्र स्लोप है, और ऐसा स्लोप है तो क्या कहोगे? स्लो स्लोप है, धी, आ, आ, धीमा स्लोप है। तो इस टाइप का स्लोप आपको देखने को मिलेगा, स्लोप जो है वो धीमा है। नदी के मैदान का एक बटे तीन से अधिक भाग भारत के जम्मू कश्मीर, लद्दाख, हिमाचल प्रदेश में, बाकी दो तिहाई भाग आप कहां देख पाएंगे? बाकी दो तिहाई भाग आपको मिलेगा पाकिस्तान में।
एक समझौता हुआ था जिसको कहते हैं सिंधु जल समझौता। कब होता है? 1960 में होता है ये सिंधु जल समझौता। सिंधु जल समझौता क्यों होता है? तो ये किसके बीच में होता है? तो याद रखेंगे भारत और पाकिस्तान के बीच में होता है। भारत और पाकिस्तान के बीच में समझौता क्या करता है? तो ये जल बंटवारे को लेकर बात करता है। किसको लेकर बात करता है? जल बंटवारे को लेकर बात करता है। जल बंटवारे को लेकर बात करता है कि भाई सिंधु नदी से जो नदियां निकल रही हैं उनके जल को लेकर बात करनी है या उनके जल को हमें यहाँ पर बांटना है। देखो तो अब उनके जल को हमें यहाँ पर बांटना है, तो आप देखिए कैसे हमने बांटा यहाँ पर। तो आप देख पाएंगे ऊपर की तीन नदियां जिसपे आप सिंधु की बात कर रहे हैं, झेलम की बात कर रहे हैं और ये आप चिनाब की बात कर रहे हैं। ये तीन नदियां पाकिस्तान के कंट्रोल में दी गई हैं और बाकी की ये दो नदियां रावी और सतलुज और एक छोटी नदी ब्यास, नीचे की तीन नदियां भारत के कंट्रोल में दी गई हैं। मतलब सिंधु, झेलम, चिनाब, इनका अधिकांश पानी जो है वो पाकिस्तान उपयोग करेगा, ऐसा समझौते में कहा गया। और नीचे की जो नदियां हैं उनका अधिकांश पानी भारत उपयोग करेगा। ये सिंधु जल समझौता आपका हुआ करता था, यहां पर यही समझौता कहलाता था जिसको आप कह रहे हैं यहां पर। क्लियर? अब अगला तंत्र आता है जिसको आप कहते हैं गंगा नदी तंत्र। बहुत बड़ा तंत्र है, बहुत सिस्टमेटिक तरीके से इसको आपको समझना पड़ेगा। एक एक करके मैं बात करता हूं, आपको बताऊंगा क्या है। तो आप अगर देखिए जो गंगा नदी तंत्र है, तो गंगा नदी तंत्र का उद्गम आप देखते हैं तो दो अलग अलग जगहों से देख पाते हैं। एक तो गंगोत्री और एक यहाँ पर एक और ग्लेशियर आएगा। तो एक ब्रांच आती है जिसको आप कहते हैं भागीरथी और एक ब्रांच आती है जिसको आप कहते हैं अलकनंदा। ये दोनों उत्तराखंड के एक प्रयाग में मिलती है, इसको देव प्रयाग कहते हैं। इसके अलावा आपको और प्रयाग भी मिलेंगे, कर्ण प्रयाग, रुद्र प्रयाग, है ना, ऐसे प्रयाग, विष्णु प्रयाग, ये भी आपको मिलेंगे, लेकिन वो और इंटरनल पार्ट हो जाएगा अलकनंदा का, तो इस कारण से उसको बनाया नहीं गया है। तो अब क्या किया गया है यहाँ पर, एक गंगोत्री बना दी और एक अलकनंदा बना दी, है ना, एक गंगोत्री बना दी और एक अलकनंदा बना दी। चलिए बना लेते हैं एक एक करके। एक गंगोत्री बना लेते हैं और एक अलकनंदा बना लेते हैं। पहले ग्लेशियर बना ले, एक ग्लेशियर बना लिया हमने ये और एक ग्लेशियर बना लिया हमने ये। फिर हमने कहा कि यहां से एक नदी हम निकाल रहे हैं जिसको हम क्या कहते हैं, एक नदी हम निकाल रहे हैं जिसको हम कहेंगे, एक कहलाएगी भागीरथी और एक कहलाएगी अलकनंदा। और ये दोनों जहां पर मिलेंगी उस जगह को आप क्या कहेंगे, वो दोनों जगह मिलेंगी तो उस जगह को आप कहेंगे, ये कहलाएगा देवप्रयाग। क्या कहलाएगा इसको कहेंगे आप देवप्रयाग। ये वाली जो ब्रांच है, इस वाली ब्रांच को आपने क्या कह दिया, ये वाली ब्रांच कहला गई भागीरथी और ये वाली ब्रांच जो है इसको कह दिया अलकनंदा। ये घटना उत्तराखंड के अंदर हो गई। उत्तराखंड के बाद ये नदी आगे बढ़ेगी, है ना, ये नदी उत्तराखंड के बाद आगे बढ़ेगी, कुछ इस तरीके से चलेगी आगे चली और ये पूरा उत्तर प्रदेश पार करते हुए ये इलाहाबाद में पहुंच जाती है। तो इसकी एक सहायक नदी है जिसको आप क्या कहते हैं, अगर मैं यहां से यमुनोत्री बना दूं तो यमुनोत्री से ये नदी निकलती है इसी के साथ साथ और ये इलाहाबाद में जाकर यहां मिल जाती है, इसको प्रयाग कहते हैं।
इस प्रयाग के बाद ये नदी और आगे चलती है, बिहार पार करती है, बिहार पार करने बंगाल पार करती है और ये फिर ऐसी हुगली नदी में ऐसे दो ब्रांचेस की हो जाती हैं। एक को आप कह देते हैं हुगली, क्या कहते हैं हुगली, एक को आप कहते हैं हुगली, है ना। और ये इस नाम से आपकी एक ब्रांच जो है इसको हुगली, और मुख्य धारा जो है वो कहां चली जाती है, पश्चिम बंगाल में चली जाती है। इसमें एक छोटी सी नदी और आकर और मिलती है जिसको आप कहते हैं मेघना, और एक ऊपर से बड़ी नदी आकर मिलती है जिसको क्या कहते हैं, ब्रह्मपुत्र। कौन सी, ब्रह्मपुत्र। तो ये क्या हो जाता है आपका पूरा गंगा नदी तंत्र आप देख पाते हैं, मेघना जिसको बराक भी कहते हैं, ये और बंगाली खाड़ी में चली जाती है। कुछ इस तरीके का आपको इसका मैप देखने को मिलेगा। अभी हम बात करेंगे कि करके आपको क्लियर हो जाएगा क्या है। तो सबसे पहली चीज तो हमने देख ली कि गंगोत्री और दूसरे ग्लेशियर से दो धाराएं निकली, भागीरथी और अलकनंदा देवप्रयाग में मिल गई। गंगा की मुख्य धारा भागीरथी जो है वो गंगोत्री से निकलती है। कहां से निकलती है, गंगोत्री से निकलती है। और अलकनंदा उत्तराखंड के देवप्रयाग में इससे मिल जाती है, मिलके फिर ये गंगा बनाती है। हरिद्वार के पास पर्वतीय भाग को छोड़कर ये क्या करती है, मैदानी भाग में प्रवेश करती है। हिमालय से निकलने वाली ये बहुत सी नदियां आकर गंगा में मिलती हैं। जैसे इसकी सहायक नदियां आप देखें, एक यमुना मिलती है, घाघरा मिलती है, गंडक मिलती है, कोसी मिलती है, सोन मिल है ना, ये सोन तो नीचे से आएगी। ये ये नदियां क्या हैं, ये नदियां इसमें मिल जाती हैं, ये इसकी सहायक नदियां हो जाती हैं। यमुना की जो हम बात कर रहे हैं, यमुना जो है वो कहां से निकलती है, तो यमुना निकलती है यमुनोत्री से, गंगोत्री के पास ही है एक यमुनोत्री ग्लेशियर, तो यमुनोत्री ग्लेशियर से निकलती है। और ये गंगा की दाहिने साइड से, मतलब गंगा ऐसी बह रही है तो इसका तट क्या होगा, हम ऐसे मुंह कर लेंगे इस डायरेक्शन में तो ये हमारा लेफ्ट आ गया और ये हमारा राइट आ गया, तो ये वाला किनारा हो गया लेफ्ट, ये वाला किनारा हो गया राइट। तो यमुना जो है वो इस किनारे से मिलती है, मतलब राइट साइड से मिलती है। और हिमालय से जो नदियां निकल रही हैं वो कैसे मिल रही हैं, लेफ्ट साइड से मिल रही है। याद रखना है, नदी जैसे बह रही है उस डायरेक्शन में अपना मुंह करेंगे तो जो हमारा लेफ्ट वो उसका लेफ्ट, जो हमारा राइट वो उसका राइट। तो ऐसे ही बह रही है, मतलब ऊपर वाला लेफ्ट, तो हिमालय से जो नदियां आएंगी वो बाएं तरफ से, और जो नीचे से नदियां आएंगी वो दाएं तरफ से। तो जो यमुना है वो एकमात्र ऐसी बड़ी नदी है या हिमालय से निकलने वाली नदी है जो क्या होती है, गंगा के साथ बाएं तट पर, दाएं तट पर आकर मिलती है। घाघरा, गंडक और कोसी नेपाल से हिमालय में निकलती हैं, मतलब कि मैं कह सकता हूं कि ये दाएं बाएं तट पर आती हैं। क्या आती हैं, बाएं तट पर आती हैं। और ये क्या मिलती है, ये गंगा के दाहिने किनारे पर मिलती है, ये जो जिसको आप यमुना कह रहे हैं। इनके कारण ये जो घाघरा, गंडक, कोसी नदियां हैं, इनके कारण प्रत्येक वर्ष उत्तरी मैदान के कुछ हिस्से में क्या आती है, बाढ़ आती है। हिमालय से एकदम से आती, कंट्रोल नहीं है तो बाढ़ आ जाती है, जिससे बड़े पैमाने पर बहुत नुकसान होता है। लेकिन ये नदियां जो मिट्टी को उपजाऊ प्रदान उपजाऊपन प्रदान करती हैं वो कृषि योग्य भूमि इससे बन जाती है। गंगा की लंबाई जो है वो आप लंबाई पूरी देखेंगे तो 2500 किलोमीटर आप लंबाई देखेंगे। ये गंगा की लंबाई आप यहां से लेकर और ये देख पा रहे हैं 2500 किलोमीटर इसकी आप लंबाई देखेंगे।
अंबाला नगर जो है सिंधु और गंगा नदी तंत्र के बीच जल विभाजक का काम करता है। अब अंबाला क्या हो गया, तो सिंधु नदी तंत्र जो हो गया, अगर आप देखें तो ये सिंधु जा रही है ऊपर और ये गंगा जा रही है, यहां पर कहीं पर होगा अंबाला, जिसके कारण ये मिल नहीं पाया। तो अब ये ऊंचा उठा भाग हो गया, तो गंगा का सिंधु का पानी ऊपर चला गया, गंगा का पानी नीचे चला गया, तो उठा हुआ भाग के क्या हो जाता है, विभाजक का कार्य करता है। किसका कार्य करता है, विभाजक का कार्य करता है। इस कारण से इसको क्या कहा गया, जल विभाजक कहा गया। अंबाला से सुंदरबन तक इस मैदान की जो गंगा का मैदान है, इसकी लंबाई कितनी है आपकी 1800 किलोमीटर। मतलब अगर आप यहां से अंबाला से देखते हैं और यहां तक, तो ये 1800 किलोमीटर आप मैदानों की लंबाई देखेंगे। परंतु इसके ढाल में गिरावट मुश्किल से 300 मीटर होती है। मतलब अगर आप बात करें तो प्रति 6 किलोमीटर में मात्र 1 मीटर ढाल गिरता है। स्लोप बहुत स्लो है, इसलिए इन नदियों में अनेक बड़े विसर्प बनते हैं। विसर्प कैसा, सांप जैसे से रेंग कर चलना, तो ऐसे बड़े बड़े विसर्प यहां पर बनते हैं ना, बड़े बड़े विसर्प यहां पर बनते हैं। गंगा नदी तंत्र आप देख लीजिए, किस नदी तंत्र पर हम बात कर रहे हैं, किस नदी तंत्र पर हम बात कर रहे हैं। तो ये गंगा की आप देखें, ये गंगा की दो धाराएं जिनको मैंने बात करी थी, ये मिल गई अलकनंदा और भागीरथी। इसके बाद ये गंगा आगे चली, ये गंगा आगे चली, है ना, और ये क्या हो गया, यहाँ पर इलाहाबाद आ गया। इलाहाबाद के बाद फिर ये आगे चली, इसमें फिर ये घाघरा नदी मिल गई, घाघरा के बाद ये गंडक नदी मिल गई, गंडक के बाद ये कोसी नदी मिल गई, कोसी के बाद ये दो ब्रांच में टूट गई। अब आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर कि ये यमुना है, ये यमुनोत्री ग्लेशियर से निकली है, ये यमुना है और यमुना जाकर इलाहाबाद में ये मिल जाती है। आप देखें यहाँ पर ये घाघरा नदी जो है वो यहाँ पर मिल जाती है और ये गंडक नदी जो है वो यहाँ पर मिल जाती है, कोसी नदी जो है वो यहाँ पर मिल जाती है। इसके बाद एक और नदी देख रहे होंगे, ये बड़ी नदी जिसको आप ब्रह्मपुत्र के नाम से जानते हैं, ये ब्रह्मपुत्र नदी भी यहाँ आकर ही गंगा में मिल जाती है और यहाँ से एक नदी बराक आकर इसमें मिल जाती है, गंगा नदी तंत्र तैयार होता है। अब गंगा बह रही है ऐसी, मतलब ऊपर से जो नदियां आ रही हैं बाएं तरफ से आ रही हैं, जो नीचे से आ रही है वो दाएं तरफ से आ रही है। तो ये किनारे हो गए, दाएं और बाएं किनारे की बात हो गई यहां पर, क्लियर। अब नमामि गंगे परियोजना एक एकीकृत संरक्षण मिशन है। कैसा है? एक इंटीग्रेटेड जो कंजर्वेशन मिशन या संरक्षण के लिए जो मिशन चलाया गया है, इसमें राष्ट्रीय नदी गंगा से संबंधित है ना, क्या है, राष्ट्रीय नदी गंगा से संबंधित दो उद्देश्य, प्रदूषण के प्रभाव को कम करना और उसके संरक्षण और कायाकल्प को पूरा किया जाना। तो ये इसके लिए नम, आ, अगर आपसे पूछें कि नमामि गंगा परियोजना जो है वो किस चीज के लिए चलाई गई है, तो आप बता पाएंगे कि नहीं? तो उसके दो उद्देश्य हैं, एक तो प्रदूषण के प्रभाव को कम करना और दूसरा क्या है, उसके संरक्षण और कायाकल्प को पूरा करना। ये दो उद्देश्य इनके बनाए गए हैं। ज्यादा जानकारी के लिए भारत सरकार ने ये आपको वेबसाइट दी है, आपकी किताब में भी लिखी है, है ना, कि नमामि गंगे है ना, एन एम सी कंजर्वेशन, ऐसा N M C G dot N I C dot in, Namami Ganga dot A S P X has, ये वेबसाइट है, लिंक है, इस पर क्लिक करेंगे तो आपको पूरी जानकारी इसकी और मिल जाएगी।
अगला क्या है, सुंदरबन डेल्टा का नाम वहां पाए जाने वाली सुंदरी पादप से लिया जाता है। पादप मतलब क्या है, पादप का मतलब हो जाता है पेड़, है ना। पादप का मतलब क्या हो जाता है, पादप की बात कर रहे हैं यहां पर पेड़ पौधों से, पेड़ पाए जाते हैं। क्या पाए जाते हैं यहाँ पर, पेड़ या प्लांट पाए जाते हैं सुंदरी नाम के। सुंदरी पौधे की खासियत क्या होती है, तो सुंदरी पौधे की खासियत ये होती है, मान लीजिए कि मैंने जमीन पर यह पौधा लगा दिया, जमीन पर यह पौधा लगा दिया सुंदरी, अब इसकी जड़ें नीचे की तरफ आएंगी। सुंदरी की जड़ें कुछ टाइम तक तो नीचे तक आती हैं और फिर उसके बाद ये पलट कर ऊपर की तरफ आ जाती हैं, पलट कर ऊपर की तरफ आ जाती हैं ऐसे। तो इससे क्या होता है, ये बड़ी मजबूती प्रदान करते हैं। तो जो समुद्र से समुद्र के किनारे पर मिलती है ये सुंदरी वन, तो वहां पर क्या होता है, डेल्टा क्षेत्र में समुद्र का पानी आसानी से घुस नहीं पाता और ये बहुत मजबूत होते हैं, चक्रवात से भी उस क्षेत्र को बचाते हैं। तो इनके नाम पर उसका डेल्टा का नाम पड़ गया सुंदरबन डेल्टा। सुंदरबन डेल्टा विश्व का सबसे बड़ा एवं तेजी से वृद्धि करने वाला डेल्टा है और यहाँ पर क्या पाए जाते हैं आपको, रॉयल बंगाल टाइगर मिलेंगे। क्या मिलेंगे, रॉयल बंगाल टाइगर मिलेंगे। और दुनिया का सबसे बड़ा डेल्टा भी आप इसको कह सकते हैं, सबसे बड़ा डेल्टा है। क्लियर बात यहां तक की। चलिए अब आता है ब्रह्मपुत्र नदी तंत्र के बारे में कि ब्रह्मपुत्र नदी तंत्र क्या है। तो अब ब्रह्मपुत्र नदी तंत्र मतलब इसका ओरिजिन कहां है, तो तिब्बत में मानसरोवर झील के पास से ये निकलेगी। कहां से, जहां से, और वहीं से जहां से सिंधु निकली थी और सिंधु की सहायक नदी वहीं से सतलुज निकली थी, उसके पास से ही ये मानसरोवर के पास से निकल जाती है, मतलब वही चेमायुंगडुंग ग्लेशियर के पास से निकल जाएगी। लंबाई में अगर आप देखें तो जो लंबाई में सिंधु से इसकी लंबाई थोड़ा सा अधिक है। सिंधु की लंबाई अट्ठाईस अस्सी थी और इसकी लंबाई उनतीस सौ किलोमीटर के आसपास होगी। अधिकांश भाग भारत के बाहर है। भारत में थोड़ा सा आप अरुणाचल में, थोड़ा सा आसाम, बस इसके बाद पूरी जो आप लंबाई देखेंगे भारत के बाहर, कुछ चाइना में और कुछ बांग्लादेश में आपको देखने को मिलेगी। ये एक यू टर्न बनाती है जब भारत में प्रवेश कर रही है, मान लीजिए कुछ इस तरीके से आ रही थी, तो जब ये भारत में प्रवेश करती है तो कुछ ऐसा यू टर्न बनाती है। ये जो यू टर्न बनता है, यहां पर एक पहाड़ी आती है जिसको आप कहते हैं नामचा बरवा शिखर। तो ये नामचा बरवा शिखर के पास से ऐसे मुड़ जाती है, यू टर्न बना देती है और इसके द्वारा एक गॉर्ज बनाया जाता है। जब ये पहाड़ी आई तो पहाड़ी हिमालय है, तो हिमालय को उसने काट दिया, तो ये गॉर्ज बनाया है, इसको क्या कहते हैं, ये अरुणाचल प्रदेश में गॉर्ज बनेगा और इस गॉर्ज को आप दिहांग गॉर्ज के नाम से भी जानते हैं। किस नाम से जानते हैं इसको? दिहांग गॉर्ज के नाम से। क्या कहेंगे? दिहांग गॉर्ज भी कहेंगे और ये हम जान भी चुके हैं इसके पहले वाले वीडियो में। और इसी गॉर्ज के साथ इसका भारत में प्रवेश होगा। सिंधु का हमने देखा था, सिंधु गॉर्ज के साथ, इसका दिहांग गॉर्ज के साथ भारत में प्रवेश हो जाएगा। सहायक नदियां कौन सी होंगी? तो दिबांग, लोहित और कैनोला और इसके अलावा सुबानसिरी, धनसिरी, पगलादिया, जिया भरेली, इस टाइप की नदियां आपकी इसकी और सहायक नदियां आपको देखने को मिलेंगी। भारत को तिब्बत में एक और नाम देते हैं सांगपो। तिब्बत में क्या कहते हैं? सांगपो। और बांग्लादेश में क्या नाम देते हैं? जमुना। तो अभी एक सवाल आ गया कि ब्रह्मपुत्र के नाम कितने कितने हो गए, तो एक सबसे पहले तिब्बत में आ गया सांगपो, फिर उसके बाद भारत में आ गया ब्रह्मपुत्र, और बांग्लादेश में आ गया जमुना। ये आप चलन के बड़े नाम यहाँ पर देख सकते हैं जिनका यहाँ पर चलन आपको देखने को मिलेगा। अब देखना यहाँ पर कि ये जो नदी का मैप है अभी हम देखेंगे एक एक करके। अब यही नदी जो है एक डेल्टा भी बनाएगी, मतलब एक द्वीप भी बनाएगी, भी हम उसकी भी बात करेंगे। तिब्बत जो है वो एक शीत एवं शुष्क क्षेत्र है, मतलब यहाँ पर ठंडा है और ड्राई स्टेट टाइप का आप यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ की नदियों में जल और सिस्ट की मात्रा कम होती है, पानी भी कम है, सिस्ट भी कम है। भारत में जब ये ब्रह्मपुत्र जहां से आती है वहां पर वर्षा ज्यादा होती है, उच्च वर्षा वाले क्षेत्र से होकर गुजरती है। यहां नदी में जल एवं सिल्ट की मात्रा बढ़ जाती है ना, तो इसके कारण क्या होता है कि असम में ब्रह्मपुत्र अनेक धाराओं में बह जाती है, अलग अलग धाराओं में बहने लगती है। गुम्फित मतलब छोटे छोटे से पार्ट बनाने लगती है, ऐसे गुम्फित ऐसे ऐसे होने लगती है। तो इस कारण से यहाँ पर कई सारे नदी द्वीप बन जाते हैं। द्वीप तो मैंने बताए थे कि द्वीप मतलब जो चारों तरफ पानी से घिरा होगा उसको द्वीप कहेंगे, और अगर जो चारों तरफ नदी के पानी से घिरा हुआ है उसको नदी द्वीप कहते हैं। ऐसा ही एक द्वीप आपको मिलेगा जिसको आप कहते हैं माजुली द्वीप। इसके बारे में भी हमने पढ़ा है। माजुली द्वीप दुनिया का सबसे बड़ा नदी द्वीप है। अगर आप ये फोटो देख पा रहे हैं तो ये माजुली द्वीप की है। ये पानी यहां से आया और ये पानी यहां से आया और ये दोनों जगह से पानी भर गया, बीच में ये लैंड पार्ट बस गया और ऐसा द्वीप है जहां पर इंसान निवास भी करते हैं, रहते भी हैं। ठीक, प्रत्येक वर्ष वर्षा ऋतु में यह नदी अपने किनारों से ऊपर बहने लगती है ना। क्या होती है? अपने किनारों से ऊपर बहने लगती है, मतलब कारण क्या बनेगी? बाढ़ का। जब किनारों से ऊपर बहेगी तो बाढ़ का ये कारण बनने लगेगी। असम और बांग्लादेश में यह बहुत नुकसान पहुंचाएगी। उत्तर भारत की नदियों के विपरीत ब्रह्मपुत्र में सिल्ट निक्षेपण की मात्रा बहुत अधिक हो जाती है। इसके कारण नदी की सतह बढ़ जाती है और यह बार बार अपनी धारा बदलती है और बाढ़ जाती है, परिवर्तन लाती है, इससे बहुत नुकसान आपको देखने को मिलता है। इसका मैप और एक बार आप देख लें, समझ में आ जाएगा आपको क्या है। ये ब्रह्मपुत्र को अगर आप देखते हैं यहाँ पर, ये ब्रह्मपुत्र को आप देखेंगे यहाँ पर, ये ये गई यहाँ पर सांगपो कहलाई, और ये देखो यहाँ पर ये मारा यूटर्न, ये यहाँ पर आपको नामचा बरवा मिल जाएगा, ये यूटर्न मारा, यूटर्न के साथ भारत में ये प्रवेश हो गई। अब आप यहाँ पर देख रहे होंगे दो लाइन में ये नदी ऐसे ऐसे बह रही है, दो लाइन में, है ना, दो लाइनें आपको यहाँ पर मिलेंगी, मतलब बीच बीच में जगह जगह द्वीप बना रही है। तो यहीं पर एक द्वीप बनाया गया, उसके द्वारा इसको आप माजुली द्वीप कहते हो, और फिर ये बांग्लादेश में प्रवेश करती है, जमुना नाम उठाता है। तो ये ब्रह्मपुत्र की कहानी आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, ये ब्रह्मपुत्र की कहानी थी जो हमने यहाँ पर देखी हुई थी। क्लियर? तो ये हमारी हिमालय नदी तंत्र के बारे में हमने यहाँ पर चर्चाएं करी हुई थी। Magnet brains अपनी हाई क्वालिटी एजुकेशन साथ ही साथ निःशुल्क शिक्षा के लिए भी जाना जाता है, मतलब आपको क्वालिटी कंटेंट के लिए किसी प्रकार का कोई खर्चा यहाँ पर नहीं करना है। सभी वीडियोस आपको बिल्कुल निःशुल्क मिलते हैं, वो भी हमारे ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर, वेबसाइट पर, एप्लीकेशन पर आप इनको देख सकते हैं, कोई चार्ज आपको यहाँ पे नहीं करना। आप हमसे कनेक्ट कर सकते हैं यूट्यूब, फेसबुक, इंस्टा, ट्विटर और टेलीग्राम के माध्यम से। ये वीडियो आप देख रहे हैं Magnet Brains के Hindi channel magnet brains Hindi medium पर, तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ जमकर शेयर करें। धन्यवाद।